हाई गाईज आप वर्शा वेलकम और वेलकम बैक टो मैं चानल सो गईज आज का वीडियो होने वाला है इस्पेशल ममा से डाड़ी के लिए क्योंकि आज मैं आप लोग साथ में शेयर करने वाली हूं बेस्ट स्किन केर प्रोड़क्ट पर बेबी सो हां मेरी जो बेबी है वन मैं बहुत सारे प्रोड़क्ट अपने बेबी की स्किन के लिए यूस की हुई है जिसमें से कुछ के रिजल्ट मुझे बहुत ही ज्यादा रिजेक्टिट मिले है और कुछ प्रोड़क्ट में से एक ऐसा प्रोड़क्ट है जो कि बहुत ही ज्यादा अफोड़ेबल है साथ म अब बहुत ही इसका जो मझे मिला है 5 स्टार रिजर्ट मिला है आज प्रोड़क मैं आप लोग को साथ में शेयर करने वाली हूँ और आज मैं आप लोग उसाथ में बेबी हेग स्किन केर प्रोड़क्त करने वाली हूँ यह जो प्रोड़क्त है मैं कंटिनुसली 3 मंद से यूज कर रही हूँ अपने बेबी के लिए इसका रिजर्ट मुझे बहुत ही अच्छा मिला है इसलिए मैंने सोचा कि मैं आप लोगों साथ में इसका रिवी शेयल करूँ सो गैस चले मुवां करते हैं वीडियो के और सो गैस यहां पर जो है मैंने फर्स्ट क्राइस से मंगवाया हुआ है बेबी हेग ब्रांड के स्किन केर प्रोड़क्त इसमें हमें इस टाइप के 6 आइटम्स मिले हैं मैंने थोड़े ज्यादा कॉंट्री मंगवाया हुए है क्योंकि मैं कांट्यूनिसले इसे 3-4 मंद से यूज कर रही हूँ तो सबसे पहले मैंने इसे कम कॉंट्री मंगवाया था यह जो है मेरी बेबी के लिए बहुत ही बेस्ट प्रोड़क्त रहा है इसलिए फिर मैंने अभी इसे थोड़ा ज़्यादा कॉंट्री मंगवाया है इस तरह की बबल ग्रैप से यह पूरा मुझे रैप करके मिला तो चले गाऊ पहले में इसमें क्या क्या मिला है मैं करते हो कुं थि-र बाल यह बात है यह बढ़े मिला है ञानिया है यह तो किया आप दी सोई पहले हा कर लेता है यह बैषप्ट कर लिए बधी सार्टिंग है नैचरल सेवन ऑलना बट यह सीड़े unterstüt कर दिढ़े वाल के ब् इसमें और्लीव, कोकोनट, सीजेम, स्वीट अलमंड, वीड जाम, अलोई, एंड जोजोबा ओयल का कॉमिनिशन से बनाया गया है यह जो ओयल है बहुत ही अच्छा माइल, जेंटल, एंड डर्मेटलोजिकली टेस्टेड ओयल है यह ओयल मुझे परसनली बहुत ज़्यादा पसंद आया है इसका जो एक्चल प्राइज है टू टू टूइंटी फाइज है, जो मुझे बहुत ही अच्छा लगा है इसे अपने बेबी पर कैसे अप्लाइ करना है, यहाँ पूरी इनफॉर्मेशन यहाँ पर दी हुई है इसकी बॉटल के उपर बट मैं आपको बता देती हूँ कि इसे किस तरह से अप्लाइ करते हैं सबसे पहले आप इसे अपने पाम में ले लीजिए और उसकी बाद में दोनों हैंड्स को साथ में रब कीजिए जो आपका हाथों का टेम्परेचर थोड़ा बढ़ जाएंगा तब आप इसे अपने बेबी पर अप्लाइ करें जो कि बेबी की बाड़ी का टेम्परेचर होता है सो इस तरह से मैं यहां पर बहुत ही धीरे अप्लाइ कर रही हूँ बट मैंने यहां फास्ट किया हुआ है इसलिए आपको स्पीड में दीख रहा है बहुत धीरे धीरे मैं अपने बेबी की मालिश कर रही हूँ जो कि बहुत इंजॉय करती है मसाज को आप देख सकते हो वीडियो में बहुत ही अच्छा लगा है और बहुत ही अच्छा मॉइशिराइजिंग प्रोवाइट करने वाला आईल है यह मुझे काफी पसंद आया है नहलाने के पहले मैं इसे इसके फेस में भी लगा देती हूँ जिसे के बहुत ही सॉफ्ट हो जाता है इसका फेस एंड हैर पर भी अपलाए कर देती हूँ तो इस तरह से मैंने बेबी की पुरी बाड़ी में इसे लगा दिया है बहुत ही अच्छा ऑईल है मैं इसे थ्री मन से यूज़ कर रही हूँ इसका रिजल्ट मुझे बहुत अच्छा मिला है इन गईज चले मुवान कर लेते हैं नेक्स प्रोड़क्ट की ओर बेबी की स्कीन को बहुत ही माइल्ड वाला सूप है यह मुझे परसनली बहुत ज्यादा पसंद आया है डर्मिटोलोजिकली टेस्टेड है जेंटली वास करता है बेबी की स्कीन को और यह जो है नाचर इंगिडियन से बना हुआ है यह जो है बेबी की स्क्रीन को बहुत ही अच्छी से मॉश्यराइस करता है इसमें हमें मिल्क प्रोटीन, अलोई-वेरा एंड वीड्सम ओईल होता है जो रिफेट करता आ है मॉश्यराइस करता है बेबी की यह काफे पसंद आया है । बेबी सकंद को अच्छ से नरिष्मिंट प्रोईट करता है । तक हम बेबी की शोप रहती है । रहती है। जैसे कि मैंने मेगा पैक मंगवाया था उसमें मिल्की वाश आया इसे यूज़ करने के बाद में मैं आपको क्या बूली इसका रिजल्ट इतना अच्छा मिला है मुझे कि मैं नेक्स टैम से इसे ज़रूर्ण मंगवाया करूँगी यह भी जो मिल्क वाश है पेड़ेटरी शेन अप्रूड है यह भी जो है पावर आफ नैचरल ऑईल से बना हुआ है इसमें जो है मिल्क प्रोटिन फॉर्मूल का यूस किया गया है और इसमें जो है मौशराइजिंग अलोई वेरा है नरिशमेंट वीड़ेजम ऑईल है हाइडरेटिंग ग्लिसरीन है जो कि इसकीन को बहुत ही सॉफ्ट बनाता है मौशराइज करता है हाइडरेट करता है यह भी जो है जेंटल क्लीन करता है बेबी की सकीन को मौशराइज करता है इसकी जो फ्रेग्नेंस है बहुत ही बेस्ट फाइब रुपीज बहुत ही बेस्ट वाला मिल्क वाश लगा है मुझे यह एंड दो वहान कर लेते हैं नेक्स प्रोड़क क्यों नेक्स प्रोड़क ने मेरा यहां पर शैंपू तो यह जो शैंपू है यह भी बहुत ही एच्छा है यह पेडिये टेरिशियन अप्रूड है मि यह जो है बहुत ही अच्छे से मॉश्राइजिंग करता है फेर को नरिश करता है है इसमें जो है अलोई वेरा होता है वीड़ जम ऑल होता है बहुत ही माइल शैंपू है जेंटल वास करता है और्मिटोलोजिकली टेस्टेड है इसका एक्चुल प्राइज है 375 रुपीस जो क बहुत ही अच्छा है इसका जो पॉटल है उस पर आपको इसकी इसे कैसे यूज़ करना है सारे चीज़े आपको मिल जाएंगी बहुत ही अच्छा शैंपू लगा है मुझे डेली टीयर फ्री शैंपू है आप देख सकते हैं मैं अपने बेबी पर अपलाय कर रही हूं बिल बेबी हग ब्रांट से यह भी जो है पेडेटेरिशियन अप्रूड है पावर आफ नैच्रा ओयल से बनाया गया है इसे भी बनाने के लिए मिल्क प्रोटिन फॉर्म लगा यूज़ किया गया है यह भी जो है डेली मॉश्याइजिंग लोशन है हम डेली में इसे यूज कर स है स्कीन को यह भी जो है माइल लोशन है जेंटल है डर्मेटोलोजिकली टेस्टेड है इसका एक्च्छल प्राइज है 375 रूपीस है बहुत ही अच्छा लोशन है एक बार आप इसे अप्लाय करोंगे तो 24 हर्स कि आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होंगी नेक्स प्रोड़क से इतना अच्छा इसका रिजर्ड मिला है कि मैं नेक्स टाइम से पूरे बेबी हग के ही प्रोड़क मंगवाने वाली हूँ यह भी जो है मिल्क प्रोटिन फॉर्मुला से बनाया गया है पैराबिन फ्री है अल्कोहल फ्री है और्मेटोलोजिकली टेस्टेड है इसमें भी से बनाया हुआ है यह 100% बाइटीड़ेडियबल है इसमें इसमें अपको प्रोड़क पसंद आया हो अगर आपको पर्चिस कना चाहते हो तो मैं लिंक इसके आप से मिशन कर दोंगे इंड गई ऐसे इन फ्रमोड़ी वीडियो आप में में मिलती हूं आपसे नेक्ट वीडि पर वाचिंग, बाबाई, टेक्केर